आखिर को नहीं है जॉय बॉइ वनपीस के लेटिस एपसोट के अंदर हमने जॉय बॉइ का नाम बहुत बार सुना है लेकिन रियालिटी में वनपीस के वर्ड के अंदर हमको जॉय बार में यतना कुछ बता है नहीं गया है JOYBOY نے फिशम्न आइलेंड के लोगों से बोला था कि जो जाएंट शीवे नोवा उसको और पॉसедंग की पाल्ड का यूस करके ओपूरी की पूरी फिशम्न आइलेंड को सर्पेस की उपर लेके आएगा जापर फिश्मन आलेंड के लोगों का बहुत पहले से ड्रीम रहा है कि उ बाकी ओधर लोगों के साथ में आके सर्पेस के उपर रहे जापर नॉर्मल लोग उन्हें ना इस लेव की तरह देखें ना एक किसी अंटिक पीश की तरह देखें कि भाई ये कुछ जादा है रियल टाइप का जानवर आ गया लेकिन यार किसी रीजन की वज़े से जॉयवर अपने प्रोमिस को पुरानी कर बाता है इसलिए वापर पौनिकलिप के उपर जॉयवर ने फिश्मिन आलेंड के लोगों से माफिय मांगी है जापर हमको पता है कि जॉयवर नाम का बंदा 800 सालों पहले वाइड सेंचरी की अंदर एकजिश करता था जापर वर गॉर्मेंट ने पूरे के बुरे औरा कोई बश्टर कॉल के अंदर उड़ा दिया उसके बाद में हमें लेटेस एपसोड के अंदर पता चला है कि वर गॉर्मेंट 800 सालों से एक डिविल फूट के पीछे पड़ी है जो कि अभी लुफी के पास में है जिसको मैं शो के स्टार्डिंग से गम गम फूट के नाम से बता जा रहा है लेकिन हमको लेटेस एपसोड के अंदर पता चला है जिसको जोईबोई ने उसके किसी क्राइम को जिसे पनिश्मेंट दिया है जिसके उसे वो समंदर के चकर कारता रहता है और जब तक जुनेशा को कोई वाई सब आल तिंश का यूज़ करके कोई ओडर ओडर नहीं देता तब तक वो अपनी पनिश्मेंट को दोराता रहेगा जापर हम देखते हैं कि जुनेशा को बस दोई लोग ओडर दे सकते हैं एक तो यह अपना मंकीडी लूफी जो की जॉइबो हैं सेकर यह अपना मवान उसके जिसके अंदर वोडेंग का खून बहे रहे हैं तो बात करें वनपीस की तो हमको पता है कि वनपीस जॉइबो का टेजर है जो कि उसने लाप टेल की ओपर छोड़ के रखा है और अपना पाइरेक किंग गॉलिधी रोजर पहला बंदा था जिसने वनपीस को टुनना था और उस टैम जॉइबो के साथ में वापर उडेंगी था इसलिए वोडिन को पता था कि जॉइबो के बाद में वानों के अंदर अपैर होने वाला है इसलिए वो अपने वानो के गेट जॉयबाय के वेलकम के लिए खुलना चाहता था लेकिन उसके पहली वो मर जाता है ओडीन ने अपनी पुरी की पुरी जर्नी को अपने जनरल के अंदर लिखके रगा था जापर जब काईडो को बता चलता है कि जॉयबाय अपने बरने के टाइम पर अवेकन होगा इसलिए वो बार-बार मनने का ट्राइ करता रहता है उसको लगता था कि वो खुद जॉयबाय है क्योंकि वो किसी भी फाइड के अंदर हारा नहीं था इसलिए वो बार बार मरने का ट्राय कर रहा था लेकिन हर बार वो जिंदा बाद जा रहा था लेकिन इतना सब ट्राय करने के बाद में जब उसको पता चलता है कि वो तो जॉयवाई नहीं है इसलिए वो किंग को बोलता है कि जॉयवाई वो बंदा रहेगा जो कि मुझे आने वाल अभी तो पाइदाए निवा इसका मतलब जोई भाई तो एक बस थेरी है उसके बाद हम देखते कि अपना मंकीडी लुफी 20 साल बाद वानों कुली में बहुत जाता है अपनी डेल फूड को अवेकंग कर लेता है और एक बाई फिर से 800 सोलों बाद जोई बाई इस में हेपिनेस को लाता था जहापर हमको ओन्पीस के वरके अंदर भी जोई भाई को इसीँ तरह से रीपिसेंट कर गया है अमें वन्पीस के वरक के अंदर बत आइगा है कि जब जौई भाई का रिटन होगा तब वो सभी लोग के मुग के ओपर एक जापर अपने ड्रम्स अब लिबरेशन को बजा के जापर हमने स्काइप या आर्क के अंदर भी देखा था कि सब लोग अपने टेंशन और अपने दुख को भूल किये बस हसे रहतर इंजॉय कर रहेते हैं क्योंकि वनपीस के वड़ के अंदर भी बहुत सारी स्लेवरी बहुत सारी डार्क चीज़ है जहापर कुछ लोग को अपर दिखा जाता है कुछ लोग को लोग को लोग दिखा जाता है इन सब के बीच में भेदबाव करा जाता है, सब को equal नहीं मना जाता है, इसलिए Joy Boy का एक ड्रीम होगा कि जहापर हर टाइप के लोग रह सके, वहापर किसी टाइप का भी भेदबाव ना हो, वहापर हर टाइप के लोग को equally treat करा जाये, जहापर हर लोग खुशी खुशी रह स होता है, तब काईड़ लूफी से एक question पूछता है कि तुम किस टाइप का वर्ड बनाना चाहते हो, जहापर लूफी काईड़ो को बोल रहा होता है कि मैं इस टाइप का वर्ड बनाना चाहता हो, जहापर कोई भी बंदा खाली पेट नस हो, तो Joy Boy और लूफी की thinking एक ही तर रोबोट को देखा था, इसलिए हमको बता चलता है कि वार्ड सेंचरी को ज Douậy अपने टाइम से पहले जहापर इतनी बड़ए बड़े जायंस रोबोट तक थे, झायद से पूरी कि पूरी वार्ड सेंचरी इतनी ज्यादा डेवलप नहीं रहे होंगी, वार्ड सेंचरी के उन्दर एक इसा किंदम होगा जो कि डेवल कोगा और उस वाले किंदम का रूलर जॉयभा हो तक है। उस वाले किंदम के उपर अलगा टैप के लोग रहे होंगे इसलिए उन लोगों ने इत्री चिखींट कर ली ओंगी। लेकिन वफितके टे SUR किंदम बाकि लंद जो स्टड़ी थी अपना जो रिसर्स था यह अपने किंडम्स के जो लोक थे उन सारे के सरे को लाप्टेल के उपर सिप्ट खड़ द्यार वही वनपीस हो और बाकी बचे जो उसके प्रॉमिस हो लूफी पुरा करेगा जहापर उसने बोला था कि वो फिश्टमेन आइलेंड क सर्पेस के उपर लिखे आएगा और जहाबर अब एक जो एंशेंट वेपन है जो कि है पोसाइड अन्शीरा उसी उसके पाउर्स का यूज़ करके वो पूरे के पूरे फिश्टमेन आइलेंड को सर्पेस के उपर लिखे आएगा तो अपना मंकीडी लूफी जोईवा है ज तक के लिए सायोनारा